नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का शिक्षा मित्र में। मैं गौतम स्वागत करता हूं आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल शिक्षा मित्र में। और जैसा कि बेटा हम लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में बात करी थी BASIC CONCEPT OF ACCOUNTING की, उसी को लेके आज हम लोग क्या करते हैं, आगे क्लास को कंटिन्यू करते हैं। और जैसा कि प्रीवियस क्लासेस में हमने बात करी थी आपकी assets, liabilities, capital, revenue, expenses का, तो उसका एक छोटा सा हम लोग क्या लेते हैं, एक ओवरव्यू देखते हैं। और वो ओवरव्यू क्या है हमारे पास, जस्ट लाइक this. तो यहाँ पे लिखा था हमने क्या बेटा कि हमारे पास सर जो हमारी, जो हमारी इक्विटी होती है वो क्या करती है, claim of the owner on the total assets, है ना। यानी कि जो हमारा ओनर है उसके क्लेम होते हैं किस पे, हमारी टोटल assets पे, यानी कि इक्विटीज। यानी कि बात करें हम किसकी बेटा, लायबिलिटीज की, तो लायबिलिटीज का मतलब क्या था, हमारे ऑब्लिगेशंस, यानी कि जो आउटसाइडर हैं उनके क्लेम होंगे हमारे किस पे, assets पे। रेवेन्यूज जो कि हमने एक प्रीवियस ईयर यानी कि ड्यूरिंग अ ईयर हमने जो अपनी इनकम को अर्न किया है किसके द्वारा, अब किसके द्वारा, गुड्स एंड सर्विसेज के द्वारा। Very good answer. तो यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज के द्वारा बेटा हमने क्या किया है, कुछ रेवेन्यूज को अर्न किया है ड्यूरिंग द ईयर, है ना। It may be received और नॉट, है ना, whether it may be received और नॉट, तो वो हमारी क्या है, रेवेन्यू है एक पर्टिकुलर पीरियड्स की। उसके साथ साथ हमने assets की बात करी थी, जहां पर बेटा क्या कहते हैं हम कि जिसका हमारे पास क्या होता है, फ्यूचर बेनिफिट। सर assets का हमारे पास क्या होता है, सर assets का हमारे पास होता है फ्यूचर बेनिफिट्स लेते हैं। और एक्सपेंसेस का मतलब क्या है, जिसका बेनिफिट आप ऑलरेडी क्या है बेटा ले चुके हो, है ना, जिसका बेनिफिट आप क्या कर चुके हो, ऑलरेडी आप ले चुके हैं, तो बेनिफिट ऑलरेडी टेकन। Assets में आप इकोनॉमिक प्रॉफिट फ्यूचर में लोगे, रेवेन्यू जितने पीरियड की हम लोग रेवेन्यूज को क्या कर चुके हैं, अर्न कर चुके हैं। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ हम बात करते हैं बेटा कुछ और basicterms की। तो आइए आज देखते हैं आज की क्लास में हम न्यू अब क्या करने वाले हैं। तो आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं बेटा BASIC CONCEPT OF ACCOUNTING, जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या आता है आपका बिजनेस ट्रांजैक्शंस। अब सर बिजनेस ट्रांजैक्शन ही क्यों बोला गया है यहाँ पे इसको, तो देखो ना बिजनेस ट्रांजैक्शंस का प्रॉपर आपके पास मीनिंग है। और बिजनेस ट्रांजैक्शन हमसे क्या कहती है कि भाई हम लोग एक ए पर्सन है बेटा और दूसरा कौन है बेटा हमारे पास बी पर्सन। हमारे पास दो पर्सन है, एक ए और एक बी, और दोनों ही क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इसको ए ने क्या करा बेटा, बी को क्या करा, कुछ गुड्स को सोल्ड कर दिया।
ठीक है, और यानी कि बी ने क्या करा, इसका मतलब परचेज करा है, यानी कि यहाँ पे एक रिलेशन निकल के आया, एक बंदा क्या कर रहा है परचेज, और एक क्या कर रहा है बेटा सेकंड पर्सन क्या कर रहा है सेल कर रहा है। क्या यहाँ पे जो लेन देन हो रहा है उसका कोई मॉनेटरी बेनिफिट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? हाँ सर जरूर होना चाहिए, क्योंकि हम बिजनेस करा ही किस लिए है, कुछ पैसे को अर्न करने के लिए, है ना। जो बिजनेस हम स्टार्ट करते हैं वो किस लिए कर रहे हैं, बिजनेस ट्रांजैक्शन का मीनिंग क्या हुआ कि आप गुड्स का लेन देन कर रहे हैं, खरीद कर रहे हैं, बेच कर रहे हैं। तो जो दो हम पढ़ते हैं बेटा, है ना, जहां पर भी हमने पढ़ा है डबल एंट्री सिस्टम, वहां पे चीजें क्या कहा गई हैं कि सर डबल एंट्री सिस्टम के अंदर सिंपल सी चीज कही गई है कि कैसे भी करके ना हम दो ट्रांजेक्शन्स को करते हैं। तो यहाँ पर गुड्स क्या है, ए कर रहा है बी को गुड्स बेच रहा है, और जब ए बी को गुड्स बेच रहा है तो यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि भाई उसकी कोई मॉनेटरी बेनिफिट है। हाँ सर, तो जो भी कोई बिजनेस ट्रांजेक्शन्स होंगी उसके मॉनेटरी बेनिफिट होने चाहिए, because accounting में हम हर चीज को मेजर करते हैं किसमें sir, in terms of money में। किसमें करते हैं बेटा हम लोग, इन टर्म्स ऑफ मनी, है ना। यानी कि यहाँ पर जब इन टर्म्स ऑफ मनी की बात की गई है तो हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर दो बिजनेस ट्रांजेक्शन्स होगी बिटवीन टू पर्सन्स के होगी, वहाँ पे गुड्स खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं या फिर कुछ सेल कर रहे हैं, और यहाँ पे साथ साथ सर उसकी एक मॉनेटरी वैल्यू होनी आवश्यक है, मॉनेटरी वैल्यू होनी चाहिए। तो ये होती है बेटा क्या हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शंस, जिसमें कि हम बात करते हैं कुछ नई चीजों की। तो कहता है it is a exchange of money, goods and services. And business transaction क्या है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस है। क्या इनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट होना चाहिए? हाँ sir, economic event, economic interest तो होना आवश्यक है। और इसको किसकी टर्म्स में करते हैं, मनी की टर्म्स में करते हैं, चाहे सेल ऑफ गुड्स कर रहे हो, सेल ऑफ परचेज कर रहे हो, डेटर्स को पेमेंट रिसीव कर रहे हैं, क्रेडिटर्स को पेमेंट कर रहे हैं। यानी कि यहाँ पर क्या है, एक दो पर्सन होंगे जो कि गुड्स की या किसी भी चीज़ की बिजनेस ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया जाएगा। तो ये थी बेटा हमारी क्या बिजनेस ट्रांजैक्शंस, जिसमें कि हम क्या करते हैं, पेमेंट्स को देते हैं और रिसीव करते हैं। अब बिजनेस ट्रांजैक्शन की कोई फाइनेंशियल वैल्यू होनी चाहिए? हाँ सर, अभी तो आपने बात करी कि फाइनेंशियल वैल्यू बिजनेस ट्रांजैक्शंस की होनी चाहिए। इसके साथ साथ क्या क्या इसमें कोई डॉक्यूमेंट रिसीव होगा? हाँ सर, अगर हम गुड्स को बेचेंगे खरीदेंगे तो हमारे पास इनवॉइस होगा। तो ये क्या है, एक सपोर्टेड बाय सोर्स डॉक्यूमेंट, जिसमें कि आप सेल इनवॉइस, परचेज इनवॉइस, है ना, बहुत सारी चीजें आपके पास क्या होंगी, एक एविडेंस के रूप में दी जाएंगी। इसके साथ साथ लिखा है बेटा क्या, कि it bring change in the financial position, है ना, बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन में क्या लाता है, चेंज लेके आता है। और इसमें it effect on accounting equation of the business. तो यहाँ पे देखो कितने तरीके के, है ना, इससे चार पाँच छह तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। और देखो लास्ट में फिर वही बात आई कि sir business it has dual aspects, है ना, मैंने बोला डबल एंट्री सिस्टम है, तो सर यहाँ पर क्या होगा, डेबिट और क्रेडिट की बात की जाएगी, डबल एंट्री सिस्टम की बात की जाएगी। तो ये बिजनेस ट्रांजेक्शन्स में, है ना, डायरेक्ट बिजनेस ट्रांजेक्शन ना पूछ के आपसे क्या करेगा, क्वेश्चंस को घुमाया जाता है, है ना। हम, हम बड़े एग्जाम देते हैं, बड़े-बड़े एग्जाम्स की बात करते हैं, तो ट्रांजेक्शन्स की तो बात की जाएगी, लेकिन उसको आपसे जो पूछा जाएगा वो थोड़ा डिफरेंट वे में पूछा जाता है। तो मैंने इसका बिजनेस के फीचर्स से भी आपसे क्या कर सकता है, पूछ सकता है। तो यहाँ पे बात हुई किसकी बेटा, बिजनेस ट्रांजेक्शन्स की। नेक्स्ट टर्म की ओर चलते हैं और नेक्स्ट टर्म में देखते हैं हमारे पास क्या है। तो नेक्स्ट टर्म है कैपिटल। अब कैपिटल के बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके थे किसमें, प्रीवियस क्लास में। हाँ सर, प्रीवियस क्लास में हमने देखा कि कैपिटल एक इन्वेस्टमेंट है किसकी, एक प्रोपराइटर की, जो कि बिजनेस से क्या है, अपने आप में बिजनेस है या बिजनेस से डिफरेंट है। हाँ सर आप सही कह रहे हैं, क्या है बेटा, वो बिजनेस से डिफरेंट है। तो प्रोपराइटर क्या होता है, ओनर क्या होता है, एक सेपरेट है, और बिजनेस क्या है, एक सेपरेट लीगल एंटिटी है जिसके अंदर, है ना, रामू भैया ने क्या करा था, रामू भैया ने लगाया था पैसा, किस लिए, और प्रॉफिट को अर्न करने के लिए, अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए। तो जो रामू भैया ने एक कंपनी खोली एक्स वाई जेड, उस कंपनी में एक ऑब्लिगेशन क्रिएट हो गया किसके, रामू भैया के नाम का। उस रामू भैया के नाम को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। कि रामू भैया ने बिजनेस में कैश तो लगा दिया, लेकिन भैया जो कैश लगाया है, जो बिजनेस में कैश लगाया है बच्चे, वो कैश क्या है हमारे लिए, वो कैश हमारे लिए क्या होता है, रिकॉर्ड होता है एज अ कैपिटल, क्योंकि बिजनेस में हमारे पास कैश आया ना कि कैपिटल आई। तो उसका जो दूसरा इफेक्ट हमने दिखाया उसको क्या नाम दिया बेटा हमने, कैपिटल नाम दिया। शाबाश, वेरी गुड, समझदार होते जा रहे हैं धीरे धीरे सभी। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, क्लेम ऑफ द ओनर होता है किस पे, प्रोपराइटर का, किसमें, बिजनेस में, जिसको मैंने बोला था claim of the owner on the total assets of the business, है ना। ये भी एक यहाँ पे लाइन क्या आती है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, बिजनेस क्या होता है बेटा, एक सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, जिसका आपके बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है, दोनों क्या होते हैं, अलग होते हैं। हाँ, उसने आप ऑब्वियस सी बात है, अगर आप भी कोई बिजनेस लगाओगे, उस पर पैसा इन्वेस्ट करोगे, तो किस लिए कुछ प्रॉफिट को अर्न करने के लिए आप बिजनेस को स्टार्ट करोगे। तो ये थी बेटा हमारी कैपिटल, जिसमें कि एक ऐसा अमाउंट जो कि बिजनेस को स्टार्ट तो किया जाता है, लेकिन हम पैसा कैसे इन्वेस्ट करते हैं, मॉनेटरी वैल्यू में। क्या सर मैं बिल्डिंग में लगा दूँ? हाँ, जरूरी नहीं है कि आप कोई कैश टर्म ही दोगे, इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, इसके साथ साथ बेटा आप कोई टर्म भी दे सकते हैं, कोई बिल्डिंग है, कोई अदर असेट है, तो वो भी क्या कहलाएगी, आपकी मॉनेटरी वैल्यू होनी चाहिए उसकी, है ना। तो वो भी क्या कहलाएगा, आपका कैपिटल ऑफ द बिजनेस कहलाएगा। तो यहाँ तक बात क्लियर है। चलते हैं बेटा नेक्स्ट पॉइंट पे, और नेक्स्ट पॉइंट अब हमारे पास आता है लायबिलिटीज। हाँ, पैटर्न बेटा हमारा वही है, थोड़ी थोड़ी चीज़ों को लेके आते हैं। तो लायबिलिटीज़ की जब हम बात करते हैं तो लायबिलिटीज़ यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि सर लायबिलिटीज़ क्या है, सर ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन क्या होता है? ऑब्लिगेशन माने कि यानी कि भैया जिससे हमने किसी से पैसा ले रखा है, है ना, किसी से हमने जो पैसा ले रखा है उसकी हमें क्या करनी है भाई, पेमेंट करनी है। और जब हम पेमेंट करेंगे, जब हम बेटा पेमेंट करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, है ना, अगर हम उस पेमेंट्स को ड्यू कर लेते हैं तो हमारे लिए क्या बन जाएगी, लायबिलिटीज बन जाएंगी, है ना। तो हमारे लिए क्या बन जाएगी बेटा, वो लायबिलिटी बन जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, लायबिलिटी का मतलब क्या था सर? सर लायबिलिटी का मतलब था ऑब्लिगेशंस, जो कि हमने किसके अगेंस्ट हैं, बिजनेस के, एंटरप्राइजेस के, या फिर हम बोलते थे claim of the against the assets, ठीक है। तो लायबिलिटी का मतलब ऐसे अमाउंट जो कि ओन है, पे देने करने बाकी है बेटा आपको, ठीक है। कहता है अगर हम किसी प्रोपराइटर को, देखो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इंटरनल लायबिलिटी। तो इंटरनल लायबिलिटी का मतलब क्या है, कोई प्रोपराइटर है, पार्टनर है, शेयर होल्डर्स हैं, तो वो हमारे लिए क्या है, इंटरनल लायबिलिटी है किसकी, फर्म की या बिजनेस की। और कहीं बेटा उसके अलावा क्रेडिटर्स हैं, बैंक से लोन लिया है, ये सब चीज़ें क्या होती हैं हमारे लिए, डिबेंचर्स हैं, ये सब हमारे आउटसाइडर है। तो आउटसाइडर जो इन्वेस्टर हैं बड़े बड़े, जिन्होंने हमारी कंपनीज में पैसा लगाया है, तो वो हमारे लिए क्या कहलाएगी, एक्सटर्नल लायबिलिटी। कंफ्यूज कर सकता है आपको इसमें एक्सटर्नल और इंटरनल लायबिलिटीज में आपको कंफ्यूज क्वेश्चन कर सकता है। तो डोंट फॉरगेट, ध्यान से इन चीज़ों को सीखिए वन बाय वन जो हम देख रहे हैं, ठीक है। तो ये थी लायबिलिटीज, एक हमारा ऑब्लिगेशंस है जो कि हमें क्या करना है, कंप्लीट करना है, पे आउट करना है। इंटरनल लायबिलिटी हो सकती है, एक्सटर्नल लायबिलिटी हो सकती है, ठीक है। तो ये थी हमारी क्या, लायबिलिटीज की बात। अब सर लायबिलिटीज किस टाइप की हो सकती हैं? तो जब हम बेटा लायबिलिटीज की बात करते हैं तो लायबिलिटीज आपने देखा होगा short term liabilities, long term liabilities, जिसमें आपने बात करेंगे करंट लायबिलिटीज की, नॉन करंट लायबिलिटीज की, ठीक है। तो डिस्कस करेंगे उसके बारे में। अभी फिलहाल हमने बात करी किसकी बेटा, लायबिलिटीज की। तो आते हैं देखते हैं क्या बेटा हमारे पास non current liabilities. Non current liabilities का मतलब क्या है कि भाई जिसका पीरियड बेटा 12 महीने से या फिर मैं बोलूं एक साल से क्या होगा, अधिक होगा, है ना। जिसका पीरियड क्या होगा, एक साल से क्या होगा बच्चा, अधिक होगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, non current liability which payable after a period of 12 month या फिर एक साल के बाद। जैसे कि हम नॉन करंट लायबिलिटी में आपके एग्जांपल दे रखे हैं, long term loans, debentures, bank loans etcetera. ये सभी किसमें आते हैं बेटा, हमारे लॉन्ग टर्म यानी कि नॉन करंट लायबिलिटीज के पार्ट होते हैं। डिबेंचर्स आपने देखा होगा। इसके बाद हम बेटा बात करते हैं किसकी, करंट लायबिलिटीज की। तो सर करंट लायबिलिटीज क्या होती है? करंट लायबिलिटी का मतलब क्या है बेटा, कि जो आपके एक accounting पीरियड की बात करता है। सर accounting पीरियड की मतलब, accounting पीरियड की मतलब within a financial year, within a financial year जब हम इसकी बात करते हैं लायबिलिटी पे within a 12 month from the date of balance sheet, current liability which payable within the 12 month, यानी कि जो कि एक accounting पीरियड की हमसे क्या कर रहा है बेटा, बात करता है, एक फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा है। तो फाइनेंशियल ईयर की जो हमारे पास क्या है, लाइबिलिटीज है। फाइनेंशियल ईयर की बेटा हमारे पास क्या है, लाइबिलिटीज है। उन लाइबिलिटीज को हम क्या बोलते हैं, current liability. Is that clear? इसमें बहुत सारे आपके पास एग्जाम्पल्स हैं बेटा, creditor, bills payable, short term loan etcetera. तो ये सभी क्या है हमारे लिए, ये सभी बेटा हमारे लिए क्या होती हैं, करंट लायबिलिटी। अब जब हम कंपनी एक्ट 2013 की बात करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर इसका थोड़ा सा मीनिंग क्या होता है, चेंज होता है। जहाँ पर बात की जाती है बेटा किस चीज की, जहाँ बात की जाती है आपकी ऑपरेटिंग साइकिल की, ठीक है। तो ऑपरेटिंग साइकिल में थोड़ा सा इसको क्या किया जाता है, चेंज किया जाता है, है वहाँ पे उसका प्रॉपर टाइम देखने के बाद बात की जाती है। बट यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि नॉर्मली बात करें तो सर जो एक साल के अंदर की लाइबिलिटीज़ हैं वो हमारी क्या है, करंट लाइबिलिटीज़ हैं, और जो एक साल से ज़्यादा का पीरियड होता है वो हमारे लिए क्या होती हैं, नॉन करंट लाइबिलिटीज़ कहती हैं। इसके बाद बेटा बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनीज एक्ट की, मैंने भी बात छेड़ी आपसे। तो करंट लाइबिलिटी का मतलब वहाँ पर क्या है और नॉन करंट लाइबिलिटी का मतलब क्या है। तो कहता है नॉन करंट लाइबिलिटी से पहले करंट लाइबिलिटी कहता है it is current liability satisfy any one of the following. तो पहला कहता है it expected to settle company normal operating cycle, ठीक है, जो कि उसका ऑपरेशन साइकिल है उस पीरियड में हो जाए, या फिर primarily purpose for being traded, या फिर सेटल्ड हो जाए within 12 month after reporting date, है ना। यानी कि हमारे फाइनेंशियल ईयर की बात नहीं कर रहा, उस एक ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड के 12 मंथ की बात कर रहा है, जिस दिन से वो चीजें क्या हुई होंगी, स्टार्ट की गई होंगी। तो ऐसा कहाँ बोला जाता है, अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट 2013। दूसरा बोलते हैं बेटा नॉन करंट लायबिलिटी का मतलब क्या है कि operating cycle which means time between acquisition of an Operating cycle can not be identify, है ना। अब यहाँ पे अगर कोई ऑपरेटिंग साइकिल क्या करता है, आइडेंटिफाई नहीं भी कर पाता, तो फिर हम नॉर्मली इसको क्या मानते हैं, more than 12 month. Is that clear? तो हम उसको क्या मान सकते हैं, 12 मंथ मान सकते हैं, अगर हम उसको कन्वर्जन नहीं कर पाते हैं एक ऑपरेटिंग साइकिल पीरियड में किसके, कैश के। ठीक है बेटा, तो ये है हमारे पास क्या, आपकी long term short term liabilities की बात की गई है। इसके बाद बेटा हम बात करते हैं किसकी, ड्राइंग्स की। और जब ड्राइंग्स की बात की जाती है तो यानी कि आपने कुछ पैसा, कोई गुड्स, है ना, जरूरी नहीं है कि आपने बिजनेस से कैश या फंड ही विड्रॉ किया हो, ठीक है। तो it may be in cash और काइंड, काइंड माने गुड्स ले लिया आपने बिजनेस से। अब जैसे कि हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था, है ना, कि बिजनेस से गुड्स परचेज विड्रॉ कर ली for personal use, cash withdrawn कर लिया फॉर पर्सनल यूज, आपने गुड्स को यूज करा है एज अ सैंपल डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, ठीक है। मान लो हमने क्या करा, कोई गुड्स बनाई और अपने एम्प्लॉयज को डिस्ट्रीब्यूट कर दी, तो उसको हम क्या बोलते थे, एडवर्टीजमेंट, है ना, उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते थे। फ्री सैंपल की बात करता था तो उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते थे। बट अगर वो कहीं पर्सनल यूज की बात करता है, तो अगर जब कभी भी पर्सनल यूज की बात करेगा तो आप उसको क्या बोलेंगे कि भैया कैश में ले गया या गुड्स ले गया है। कैश में ले गया है तो भी ड्राइंग्स है, और गुड्स में ले गया है तो वो भी ड्राइंग्स है। और आप जैसे हम सभी को पता है गुड्स से कोई भी चीज़ इफेक्ट करती है तो ऑटोमेटिकली हम किसको इफेक्ट करते हैं, परचेज अकाउंट को, ठीक है। ऑटोमेटिकली बेटा हम किसको इफेक्ट करते हैं, परचेज अकाउंट को इफेक्ट करते हैं। तो इसके बाद देखते हैं हम कि ड्राइंग्स में है क्या। तो कहता है इट इज एन अमाउंट या गुड्स और assets taken by the proprietor for his personal use, तो वो क्या कहलाएगा, ड्राइंग्स कहलाएगा। तो it is an amount goods for assets taken the proprietor for personal use, it is the amount withdrawn और goods taken by proprietor for personal use, goods taken proprietor at value. हाँ, अब देखो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि हम गुड्स की जब बात करते हैं तो एक होता है कॉस्ट, है ना, जिसमें हमारा नेट रियलाइजेबल वैल्यू, तो कॉस्ट और एनआरवी जो होती है गुड्स की, ठीक है, which ever is less, यानी कि जो कम होगा उस पर हम क्या करते हैं, उसको बेटा रिकॉर्ड करते हैं, और इसको हम कहाँ से डिडक्ट कर देते हैं, पार्टनर्स के कैपिटल यानी कि ड्राइंग अकाउंट से, ठीक है। तो it is deduct from the capital. जब आप क्या करते थे, बैलेंस शीट को आप प्रिपेयर करते थे तो हम उसको कहाँ से डिडक्ट करते थे सर, उसको हम डिडक्ट करते थे पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट से। तो ये थी बेटा हमारे पास क्या ड्राइंग्स, जिसमें कि हमने क्या सीखा कि कैसे हम गुड्स को विड्रॉन करते हैं, कैसे हम गुड्स को निकालते हैं बिजनेस के पर्सनल यूज के लिए, कैपिटल क्या है, लायबिलिटीज़ क्या है, हमारे बिजनेस की ट्रांजैक्शंस को इफेक्ट क्या-क्या करती है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम इसी से रिलेटेड बेटा कुछ और टर्म्स को देखेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसी से रिलेटेड कुछ और टर्म्स को देखेंगे। तो हमने सीखे पाँच पॉइंट्स। तो आज की क्लास में बेटा, आज की क्लास में इतना ही।
तो बेटा इतना ही मिल।
फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में कुछ न्यू टॉपिक्स के साथ। जब तक के लिए ऑल द बेस्ट। वीडियो को शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। जब तक के लिए all the best guys, take care.